Electoral Bond के मामले को आज वतंत्र भारत का सफे बड़ा घोटाला कहते हैं जिसको हम कहते हैं चंदा दो और धंदा लो यानि कि Prepaid पहले आपने चंदा दिया फिर आपको Contract मिला 41.41 कंपनिया हैं जिनके उपर ED, IT या CBI ने RAID करे और उन्होंने चंदा दिया 2471 करोड का चंदा इन 41 ग्रूप्स ने दिया जिनके उपर CBI, ED या Income Tax के RAID हुए तो यानि देश को, जनता को, पब्लिक एक्सचेकर को कितना कितने 1000 करोड का नुकसान हुआ, सरकार और भाजपा के कौन लोग थे जो इस पूरे तीन ये ट्राइपार्टाइट कॉंस्पिरेसी हुई, अरे आप 8000 करोड इलेक्टोरल बॉंड का चंदा ले लेते हैं और आप कहते हैं हम कोई रेकॉर्ड नहीं रखते हैं, हमको नहीं पता कौन दे गया कमाल की बात है क्यों हम इस इलेक्टोरल बॉंड के मामले को आज स्वतंत्र भारत का सबसे बड़ा घुटाला कहते हैं देखे, टू जी का एक घुटाला हुआ, कोईले की खदानों का कोल गेट का घुटाला हुआ उसमें क्या था, उसमें ये था कि बिलकुल आर्बिक्टरी तरीके से लाइसंस दे दिये गए और कोईले की खदाने दे दी गए उस केस नहीं थी, लेकिन सुप्रीम कोर्ट ने एक कोर्ट मॉनिटर्ड इन्वेस्टिकेशन ओर्डर किया अब इलेक्टोरल बॉन्ड में क्या निकल कर आया है देखे, हम लोगों ने थोड़ी अभी प्रिलिम्नरी क्विक अनालिसिस करी है और क्योंकि आधा इलेक्टोरल बॉन्ड 50% भाजपा को मिला है तो हमने भाजपा की थोड़ी जादा गेहन अनालिसिस करी अब मैं आपको बता दूँ कि चार तरीके से या तीन तरीके से घूस ली गई इलेक्टोरल बॉन्ड के जरिये पहला जिसको हम कहते हैं चंदा दो और धंदा लो यानि कि प्रीपेड पहले आपने चंदा दिया फिर आपको कॉंट्रैक्ट मिला दूसरा थेका दो थेका लो रिश्वद दो यानि पहले आपको ठेका मिल गया उसके तुरंध बाद या उसके जल्दी ही आपने इलेक्टोरल बॉन्ड उस पार्टी को दे दिये जिस पार्टी की सरकार ने आपको ठेका दिया अब मैंने बोला भाजपा का हमने थोड़ा सा अनेलिसिस किया प्रिलिम्नरी अनेलिसिस में ये बात निकल कर आती है कि चंदा दो धंदा लो ठेका दो रिश्वत दो में 1751 1751 करोड के बॉंड दिये गए उन कंपनियों को जिनको भाजपा की सरकारों ने ठेके दिये और ठेके कितने के दिये 62,000 करोड के 62,000 करोड के ठेके दिये गए अब देखेए इसमें एक बात समझने की है चाहे उसमें आपको या भाजपा को जो रिश्वत मिली बाई वे उफ इलेक्टोरल बॉंड चाहे वो 1751 करोड ही रही हो लेकिन कॉंट्रैक्ट बासच हजार करोड के दिये गए उन कंपनियों को जिन्होंने ये इलेक्टोरल बॉंड दिये अब क्यों हम कहते हैं कि कई लोग सोचते हैं कि भाई ये तो कंपनियों का पैसा है उन्होंने दे दिया उससे जनता का क्या लेना देना ठीक से देखिए तो ये जनता का पैसा है क्योंकि जनता का पैसा इन कंपनियों को इन सरकारों ने जनता का पैसा ठेके के तौर पर दिया है और 62,000 करोड दिया है और उसमें घूस की बात नहीं होती चंदे की बात नहीं होती तो ये 62,000 के contract हो सकता है 40,000 के ही होते यानि हो सकता है 20,000-22,000 करोड जंता की जेव में से निकल गया इस 1751 करोड के bond के नाम पर घूस देने के लिए उसी तरह से बहुत सारी कंपनिया 41,000 कंपनिया हैं जिनके उपर ED, IT या CBI ने रेड करे और उन्होंने चंदा दिया 2471 करोड का चंदा इन 41 ग्रूप्स ने दिया जिनके उपर CBI, ED या Income Tax के रेड हुए और ये चंदा दिने के बाद RAID का क्या हुआ, कोई follow-up किया गया की नहीं किया गया, उनको छोड़ दिया गया और अगर छोड़ दिया गया जैसे की नितिन ने बताया, वो जो future gaming जिसने सबसे बड़ा चंदा दिया है उनके बारे में तो CAG ने बता दिया था कि उन्होंने कई राजियों को लूटा, अब उनके उपर ED ने दो हजार, 2023 में, 2023 में RAID करी, 2021 में, 2023 में Income Tax और ED की RAID होती है और उन्होंने भाजपा को तुरंग 60 करोड का उस समय चंदा दे दिया, टोटल तो भाजपा को तुरंग 60 करोड का चंदा दिया था और उसके बाद अगर ये आप लोगों के च्छानबीन का काम है, कि उसके बाद अगर ED और IT का एक्शन रुख गया, तो आप समझ लीजे कि जनता का कितना नुकसान हुआ है यानि कि हजारों करोड वो लूट रहे थे, उन्होंने उसके बाद कुछ 100 करोड का चंदा भाजपा को दे दिया, और फिर ED IT का एक्शन सब खतम हो गया, तो यानि देश को, जनता को, पब्लिक एक्स्चेकर को कितने 1000 करोड का नुकसान हुआ उसके वज़े से, मतलब यह वसूली का जो धंदा चल रहा था, इसमें पैसे तो 500 करोड मिले, भाजपा को इलेक्टोरल बॉंड के जरिये, लेकिन इसमें कितने पैसे छोड़े गए जो जनता के पैसे थे, जो जनता के लिए वसूल होने चाहिए थे, उसका 5%, 2% लेकर बाकी पैसा छोड़ द किया गया, तो ये बहुत बड़ा सवाल है, देखिए हम लोगों ने शुरू में जब बहस करी थी इस केस में, तो हम लोगों ने तीन ग्राउंड बोले थे, तो ये बोला था कि जनता के सुचना के अधिकार का ये हनन है, इस तरह के गुप्त बॉंड होना, दूसरा हमने ब करप्शन को, किक बैक्स को प्रमोट करेगा, और यही बात निकली, यही बात सुप्रीम कोर्ट ने अपने जज्जमंट में बोली, और अब खुलासा होने के बाद यही बात निकल करा रही है, कि करीब-करीब आधा या उससे जाधा, आधे से जाधा पैसा जो इलेक्टरल bond के जरिये मिला है, वो घूस के तोर पर मिला है, घूस आप ले सकते हैं, ED का डर दिखा के, IT, CBI का डर दिखा के, या घूस आप ले सकते हैं, कोई contract दे कर, कोई policy बदल कर, जैसे एक company के बारे में निकला था, कि उनके favor में policy बदल दी गई, और उनसे electoral bond ले लिए गए, तो ये तो देखे, ये तो एक जाँच का विशह है, कि इस सब की जाँच होनी चाहिए, क्योंकि ये इस आजाद भारत का सबसे बड़ा corruption scam उजागर हुआ है, और बिलकुल एक independent जाँच होनी चाहिए, और जो भी लोग involved थे, इसमें कई तरह के organizations involved थे, कंपनिया involved थी, जिन्होंने electoral bond दिये और जिनको ठेके मिले, या जिनके उपर से ED का हाथ खीच लिया गया, EDIT, CBI का, उसमें कौन अधिकारी involved थे, उसके बाद EDIT और CBI के लोग, जो लोग इसमें शरीक हो गए, इस पूरी conspiracy में, कि इनका इस्तमाल करके, हफता वसूला जाए बतलत विए पैसा वसूला जाये, तो वो कौन थे, और सरकार और भाजपा के कौन लोग थे, जो पूरे तीन, ये ट्राइपार्टाइट conspiracy हुई, और अगर ठेका देने की, तो उसमें सरकार के और भाजपा के कौन लोग थे और इन कंपनियों के कौन लोग थे, जो उस conspiracy में कि मतलब चंदा दो और ठेका लो वाली conspiracy में जो की सीधा सीधा prevention of corruption act में corruption होता है तो ये चीज बाहर आनी चाहिए इस पर पूरी तहकीकात होनी चाहिए सवाल ये है कि तहकीकात करेगा कौन जब इन एजंसियों की ही तहकीकात होनी है तो कौन तहकीकात करेगा obviously को independent SIT का गठन होना पड़ेगा अगर इसकी इमानदारी से तहकीकात होनी लेकिन अभी तो आप लोगों को आपकी सबकी duty है कि इसकी पूरी चानबीन करिए कि इन लोगों ने कब पैसा दिया, कब इनके ऊपर ED की raid हुई, EIT की raid हुई कि कब हाँ खींच लिया गया, उसके बाद कुछ हुआ की नहीं हुआ, अभी तो हम यही बता सकते हैं कि भही बहुत सारी ऐसी कंपनिया हैं जिनके उपर ED, IT का action हुआ, उन्होंने चंदा दे दिया, उसके बाद exactly क्या हुआ, यह आप लोग पता लगा सकते हैं, तो लास्ट बात, लेकिए सुप्रीम कोट ने एक इंटरिम ओर दिया था, 2019 में, और इसलिए उन्होंने बोला है कि वो जो इंटरिम ओर्डर की डेट थी, 12 अपरेल 2019, उसके बाद का ही डेटा उन्होंने ओर्डर किया है देने के रिए, लेकिन, उसके पहले के लिए सुप्रीम में, कोर्ट ने पार्डियो 얼마나 इलेक्शन कमिशन को बोला था कि तुम पार्टी से पूछो कि उनको अभी तक जो पॉण्ड मिले है, वो किस ने दिये है? वो उनसे पूछो, Election Commission ने पूछा, और बड़ी अजीब बात है कि छोटी-छोटी पार्टियों ने तो बता दिया कि हमको किस ने दिये हैं Electoral Bond, लेकिन जो बड़ी पार्टियां हैं, भाजपा, Congress, TMC, इन लोगों ने नहीं बताया कि किस ने दिये हैं, और एक पार्टियों ने तो जेडियों ने तो ये कह दिया कि हमारे यहां कोई दर्वाजे के नीचे छोड़ गया था, भाजपा वगेरे ने बोल दिया कि हमको पता नहीं, हम कोई रेकॉर्ड नहीं रखते, अरे आप आठ हजार करोड इलेक्टोरल बॉंड का चंदा ले लेत हैं और आप कहते हैं हम कोई रेकॉर्ड नहीं रखते हैं, हमको नहीं पता कौन दे गया, कमाल की बात है, तो काइदे से इन पार्टियों को भी ये सारा पूरा डेटा काइदे से बाहर आना चाहिए, 2019 के पहले का भी, और जैसे मैंने बोला ये तो दिखाता ही है कि हमारा ज इसमें पैसे का कितना केल हो गया है, कि देखिए, इलेक्शन में हर कैंडिडेट के उपर एक लिमिट होती है, 75 लाक, कितना आप खर्च कर सकते हैं, यानि अगर भाजपा 500 कैंडिडेट लगाती है, एक कोई पार्टी 500 कैंडिडेट लगाती है जोगसवा में, तो टोटल व एक पार्टी को भाजपा को 8250 करोड सिर्फ इलेक्टोरल बॉंड से मिल जाते हैं, यानि कहां 400 करोड, कहां 8000 करोड, अगर आपने कोई लिमिट लगाई है कैंडिडेट पर और कोई लिमिट नहीं लगाई है पुलिटिकल पार्टी के उपर, तो फिर कैंडिडेट के उपर लिमिट लगाने का कोई मतलब ही नहीं है, अगर वो पार्टियां उसको ना जादे खर्च कर सकती है, और जो वो कैश की बात कह रहते हैं, कि हम कैश खतम करना चाहते थे पुलिटिकल प्रोसेस से, इस वज़े से हम इलेक्टोरल बॉंड लाएं, वो कैश तो पूरी तरह से चल रहा है, अगर कैश खतम करना था, तो उसका बड़ा सिंपल तरीक्या था, जब आपने डी मॉनिटाइजेशन किया, तो आपने बोला, कि हम कैशलेस एकॉनमी बनाना चाहते हैं, यानि कि हम चाहते हैं, कि लोग सिर्फ बैंक के ट्रांजक्शन से पैसे का ट्रांजक्श में बस अमेंडमेंट लाना था, कि पुलिटिकल पार्टीज और कैंडिडेट्स विल ओनली टेक्ट मनी और स्पेंड बैंकिंग चैनल्स, और स्पेंड आप यह कर देते हैं, और अगर आपको पकड़ लिया गया कैश लेते हुए या देते हुए, तो पिर उसको करब प्रा करीब करीब बंद हो जाता, लेकिन वो लाइनी और उल्टा इलेक्टोरल बॉंड ले आए, जिससे जो वाइट मनी था, जो बैंक के थ्रू भी था, वो भी सारा पैसा अवैद होकर इस तरह से घूस के थ्रू दे दिया गया, तो यहाँ पर हम लोग अपनी बात खतम करते है कपल निशनल दस्तक की आपसे गुजारिस है कि अगर इसको बचाना चाहते हैं तो निशनल दस्तक को सब्सक्राइब करने के लिए रेट कलर के सब्सक्राइब बटन को दवाएं, फिर बेल आइकन की घंटी दवाएं, निशनल दस्तक को बचाने के लिए बहुत जरूरी है कि हर ख़बर को शेर करें, लाइक करें, कमेंट जरूर करें